इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत ही यूनिक fashion trend शेयर करने वाली हूँ, that is of a scrunchie sleeve. You may or may not call it a sleeve, but I am sure you'd be too delighted to wear it. Waist length से थोड़ा सा लंबा टॉप है मेरे पास एंड ये स्ट्रेचेबल है। इस टॉप पे मैं स्क्रंची स्लीव का इफेक्ट देना चाह रही हूँ। So let us begin and see how this scrunchie sleeve effect can be achieved. First measurement हमें चाहिए shoulder round and second measurement हमें चाहिए सर्कल स्कर्ट बनाने के लिए रेडियस। शोल्डर राउंड आपने अपनी बाजू को नीचे ही रख के पूरा शोल्डर्स का राउंड मेजर करना है। मेरे केस में 38 इंचेस है। एंड सेकंड मेजरमेंट रेडियस निकालने के लिए आप मेरे प्रीवियस वीडियो को रेफर कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं ऊपर इंफॉर्मेशन कार्ड में आपको दे दूंगी। मेरे केस में रेडियस आया है 6 inches. 38 divided by 6.28 equal to 6 inches. अब ज़ीरो पॉइंट से, that is जिस पे चारों फोल्ड हैं फैब्रिक के, उस पॉइंट से मैंने 6 इंचेस की मार्किंग करके एक सर्कल ड्रॉ कर दिया है। अब इस छोटे सर्कल के बाद एक बॉटम का बड़ा सर्कल भी ड्रॉ करना है। मेरे केस में सारा का सारा बचा हुआ फैब्रिक मैं ले रही हूँ, विच इज़ ऑलमोस्ट 19 या 20 इंचेस का। अब ये दोनों सर्कल कट कर लेते हैं। अब जब इसे खोल के देखेंगे तो बेसिकली मेरे पास एक सर्कल आ गया है फैब्रिक का, एक स्कर्ट टाइप सर्कल आ गया है फैब्रिक का। आप लोगों को समझाने के लिए इसको मैंने डमी पे पिन कर दिया है। बेसिकली एक सर्कल स्कर्ट ही है जिसको मैंने शोल्डर लेवल पे पिन किया है, जहाँ पे मैंने मेजरमेंट लिया था वहीं पे पिन किया है। एक पिन मैंने सेंटर में लगा दिया एंड मैंने सेकंड पिन बाजू के ऊपर लगाया है। बाजू को सर्कल के अंदर ही रहना है, वहाँ पे मैंने पिन लगाया है बाजू पे। एंड एक पिन पीछे एक पिन साइड में। सो बेसिकली पूरा का पूरा शोल्डर राउंड पे मैंने इस सर्कल स्कर्ट को पिन कर दिया है, बाजू अंदर ही रहेगी। अगर आपके फैब्रिक के धागे निकलते हैं तो इसे इंटरलॉक कर लीजिए पहले ही। मैंने दोनों छोटे सर्कल एंड बड़े सर्कल को इंटरलॉक कर लिया है फिनिशिंग देने के लिए। अब आपको चाहिए बहुत सारी पिन्स। अब यहाँ पे हमें स्क्रंची इफेक्ट लाने का तरीका सीखना है। सो बड़े साइड के सर्कल को छोटी साइड के सर्कल पे लाएंगे और पिन कर देंगे।
सो, हमने थोड़े थोड़े डिस्टेंस पे यही करना है, बड़े सर्कल को उठा के छोटे सर्कल पे पिन करना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को सारा उठा उठा के गैदर बना बना के पिन करेंगे। सो ये पूरा का पूरा सर्कल आपने पिन करना है। अगर आपके पास पिन्स नहीं है, आप सुई धागे से टांका भी लगा सकते हैं या किसी भी तरीके से इसे सिक्योर कर सकते हैं ताकि स्टिचिंग के टाइम पे आपको दिक्कत ना आए। मैं ये Scrunchie इफेक्ट टाफ्टा फैब्रिक में बना रही हूँ। किसी भी फैब्रिक जिसमें फॉल हो वो आप अवॉइड कीजिए, नहीं तो Scrunchie इफेक्ट लगेगा ही नहीं later on. I am sure किसी ब्रोकेड टाइप फैब्रिक में भी ये काफ़ी अच्छा खड़ा हुआ इफेक्ट आएगा। Srunchie जितना फ्लफ़ी होगा उतना अच्छा लगेगा। ये सर्कल बनाने के लिए आपको ऑलमोस्ट एक स्क्वायर मेजरमेंट का फैब्रिक चाहिए, जैसे 42 बाय 42 इंचेस का फैब्रिक मैंने प्रीवियस सर्कल स्कर्ट वाले वीडियो में लिया था। मेरे पास 42 इंचेस वाइड फैब्रिक नहीं था, सो मैंने दो फैब्रिक्स को जोड़ के एक स्क्वायर फॉर्मेशन बनाई और उसके बाद मैंने सर्कल बनाया। तो वो जो जोड़ है मेरा बेसिकली मैचिंग कलर का है, तो मुझे ज़्यादा फ़र्क नहीं पता चलेगा। प्रेफरेबल है बिना सिलाई के ही एक ही फैब्रिक हो तो, बट अगर आपके पास भी मेरी तरह एक फैब्रिक नहीं है तो आप बीच में जोड़ दे सकते हैं। सी, मैंने ये सारा सर्कल पिन कर लिया है एंड कितना ब्यूटीफुल एक फ्लावर जैसा लग रहा है। एक एक पिन निकाल के धीरे धीरे आपने ये सर्कल को स्टिच करना है। एंड सी, मैंने ये पूरा का पूरा फ्लावर जैसा इफेक्ट स्टिच कर दिया है। अब इस फ्लावर को करेंगे हाफ फोल्ड। हाफ फोल्ड करने के बाद एक साइड से मैंने इस फ्लावर को कट करना है ताकि एक ट्यूब जैसा बन जाए, जिस ट्यूब को मैं इनसाइड आउट टर्न कर सकूंगी। एक हाथ अंदर डाल के जो right side of the fabric है उसको हम बाहर की तरफ ले आएंगे। अब इसको साइड से फिनिश करना है। जो ये सिलाई वाला पार्ट है इसको सेंटर बना के थोड़ा सा फोल्ड करके दोनों साइड की तरफ हम सिलाई कर देंगे। अंदर की तरफ फैब्रिक को फोल्ड करके ऊपर से बहुत ही कॉर्नर पे सिलाई कर देंगे। आप चाहे तो ये काम तुरपाई से भी कर सकते हैं। थोड़ा सा ऑफ कलर का मैंने थ्रेड लिया है ताकि मैं आपको वीडियो में दिखा सकूं, बट आप कोशिश कीजिए एग्जैक्टली मैचिंग कलर का थ्रेड लीजिए। अब आपको डमी पे मैं Scrunchie इफेक्ट कैसे बनाना है वो दिखाती हूँ। आपके पास डमी नहीं है तो भी फ़र्क नहीं पड़ता, आप इसे हाथ से भी बना सकते हैं। आप एक बारी प्रोसेस सीख लीजिए तो आपके लिए आसान होगा कि कैसे बनाना है। I hope आपको पता होगा एक Srunchie क्या होता है। हेयर Srunchie, हेयर ruffle, उसमें ऐसे गैदर्ड गैदर्ड से इफेक्ट होते हैं। सो वैसा ही इफेक्ट आपको इस ट्यूब पे लाना है। रैंडम प्लेसेस से उठा उठा के उसको हम टॉप पे पिन करेंगे। जैसा Scrunchie इफेक्ट आपको डिज़ायर्ड है वैसा ही Scrunchie इफेक्ट आप इसमें बना सकते हैं।
This scrunchie sleeve trend is so unique कि आप जब इसे बनाएंगे आपको बहुत ज़्यादा अच्छा फील आएगा। It feels as if you are carrying a cloud with you. And ये srunchie इफ़ेक्ट आप किसी गाउन पे, किसी ड्रेस पे या मेरी तरह किसी टॉप पे भी दे सकते हैं। अब बात आती है अगर आपके पास डमी नहीं है तो ये srunchie इफ़ेक्ट कैसे बनाएं। ट्यूब को, जो हमने ये फैब्रिक का ट्यूब बनाया था, इसको आप अपने सामने रखिए बहुत सारी पिन्स के साथ। कहीं ना कहीं से रैंडमली आपने हर एक एक दो दो इंच के बाद फैब्रिक को उठा के कहीं पे प्लेस करना है जहाँ पे गैदर्स आ जाएं और उसको पिन करना है। सो बेसिकली जहाँ से फैब्रिक उठाया है थोड़ा उसको एक दो इंच आगे ला के फिर वहाँ पिन कर दीजिए, चार पाँच इंच पीछे ला के पिन कर दीजिए। सो अनलेस और अनटिल वहाँ पे एक स्क्रंच टाइप या गैदर टाइप इफेक्ट ना आ जाए, आप पिन की प्लेसमेंट बार बार चेंज कर सकते हैं। अब इस srunchie इफ़ेक्ट को सिक्योर करना है। सो हैंड स्टिचिंग करेंगे। यहाँ पे मैचिंग कलर का थ्रेड लेंगे। मैं अगेन एक ऑफ कलर का थ्रेड ले रही हूँ, जस्ट आपको दिखा सकूँ इसलिए। फ्रंट साइड जो srunchie का दिखने वाला है वहाँ की तरफ टाँका रहेगा बहुत ही छोटा। आप बड़ा टाँका बैक साइड की तरफ दिखा सकते हैं क्योंकि बैक साइड तो टॉप से स्टिच हो जाएगी। सो बैक साइड पे बड़ा टाँका एंड सामने की तरफ छोटा टाँका रख के हम पिन निकाल निकाल के वहाँ पे हैंड स्टिच करेंगे। मेरा ये जो टॉप है ये मुझे काफ़ी लंबा एंड थोड़ा सा लूज़ है, तो इस पॉइंट पे मैं इसकी फिटिंग करने वाली हूँ। इसकी लेंथ भी छोटी करूँगी और इसको साइड से भी टाइट करूँगी। अब मेरे को इस टॉप का सेंटर ढूंढना है। इस टाइम पे आप टॉप पहन सकते हैं और srunchie को अपने ऊपर लगा के पिन कर सकते हैं, क्योंकि आपने फ्रंट की तरफ देखना है कि srunchie आपको कितना हाई या कितना लो चाहिए। प्रेफरेबली बस्ट से थोड़ा सा ऊपर मुझे ये srunchie इफेक्ट चाहिए। टॉप को मैंने फोल्ड किया, अब मुझे सेंटर लाइन मिल गई है। मैं अपने डिज़ायर्ड डिस्टेंस पे एक पिन लगा रही हूँ। यहाँ से मैं srunchie को स्टिच करूँगी। डिज़ायर्ड प्लेसेस पे मैंने उसे पिन कर दिया। अब आपने अगेन इसको हैंड स्टिच ही करना है। सुई धागे की हेल्प से इस srunchie को अपने टॉप पे मल्टीपल प्लेसेस पे आप सिक्योर कीजिए। फोर मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं, फ्रंट का सेंटर, बैक का सेंटर, दोनों एंड्स srunchie के, इसके अलावा आर्मोल का भी फ्रंट एंड बैक, क्योंकि अगर आर्मोल को फ्रंट एंड बैक से नहीं किया तो srunchie बहुत ज़्यादा बाजू की तरफ गिर जाएगा, तो वो हमें नहीं चाहिए।
बैक साइड में मैं तकरीबन वन इंच की जगह छोड़ना चाह रही हूँ because I desire for that. अगर आप नहीं चाहते एक इंच की जगह छोड़ना तो आप ये स्किप भी कर सकते हैं, आप दोनों एंड्स को साथ में भी जोड़ सकते हैं। So this is totally your call. Multiple places पे इसको हैंड स्टिच कीजिए ताकि एक सिक्योर्ड scrunchie का लुक आए। And after this stitching your scrunchie top would be ready. I am really looking forward to build an audience now, जिनको fashion पसंद है, जिनको sewing पसंद है। सो आप मेरे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए एंड मेरे यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपके पास कोई भी DIY रिक्वेस्ट है मेरे लिए तो आप मेरे साथ मेरे इंस्टाग्राम पे शेयर कर सकते हैं। मैं वहाँ पे काफ़ी सारे fashion इंस्पायर्ड रील्स भी आजकल अपलोड कर रही हूँ। Please check them out. Now let's see how the scrunchie top looks. I really want to build some audience now, specially for those जिन्हें fashion पसंद है, जिन्हें sewing पसंद है। आप मेरे इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, मेरे यूट्यूब चैनल पे मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं, मेरे वीडियोस को आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर कर सकते हैं। Thanks for watching.